Myra Fashion, Swami Complex and Vega Mall, Ajmer. Nilos Unisex Salon and Academy, opposite Badr Vidyalaya, Vaishali Nagar, Ajmer.
फुले के कार्यक्रम में क्या
सावित्री फुले जो थी एक महान विचारक थी और महिला शिक्षा को बढ़ावा देने के लिए हिंदुस्तान में उन्होंने पहल की थी, तो उनकी आज जयंती है। उस उपलक्ष्य में कार्यक्रम में मैं यहाँ आई हूँ और मैं संदेश देना चाहूँगी प्रदेश भर की महिलाओं को कि शिक्षा के प्रति प्रेरित रहें। जिस तरह से महात्मा फुले, सावित्री फुले, डॉक्टर अंबेडकर, ये सब विचारक थे, इनका चिंतन था, इनका एक तरह की सोच थी कि ये देश आगे बढ़ पाए। शैक्षणिक दृष्टि से जो लोग पिछड़े हैं, दलित हैं, आदिवासी हैं, जो वंचित वर्ग के लोग आगे आ पाएँ, इन सब चीज़ों के सिद्धांतों के साथ में इन महापुरुषों का जयंती हम लोग मनाते हैं। उसी उपलक्ष्य में मैं यहाँ आई हूँ।
मैम अगर बात करें अजमेर ज़िले की तो मैम मैम काफ़ी दर्दनाक जैसे बीच में बच्चों के साथ भी कुछ आया था, बच्चियों के साथ दुष्कर्म के मामले, तो मैम उन पर अभी तक कोई इस तरह की कोई
किस चीज़ के मामले? देखिए, जो डोमेस्टिक वायलेंस की घटनाएँ प्रदेश में हो रही हैं, देश में हो रही हैं, हम सब लोग चिंतित हैं इस बात के लिए। और मैं समझती हूँ कि सरकारें, हम सब लोग मिल के कोशिश करते हैं, प्रयास कर रहे हैं कि इस तरह की घटनाएँ नहीं हों, लेकिन इन सब चीज़ों को रोक के लिए एक सामाजिक बदलाव की भी ज़रूरत है। हमें पूरे सोसाइटी को इस चीज़ के लिए चिंतन करने की भी आवश्यकता है कि हमारे आसपास के परिदृश्य में क्यों इस तरह की घटनाएँ होती हैं। हमें थोड़ा सा एक जो पारिवारिक माहौल है, एक वातावरण इस तरह का बनाना पड़ेगा कि एक दूसरे के प्रति श्रद्धा, एक दूसरे की रेस्पेक्ट और एक दूसरे के प्रति परिवारों की जो गरिमा है उनको बारे में समझ के एक सोशल मुहिम भी, एक सामाजिक मुहिम भी प्रदेश के अंदर इन सब चीज़ों को रोकने के लिए उठानी पड़ेगी, तभी सरकार का सहयोग हो पाएगा।
मैम एक छुट्टी कर दी ठंड पड़ी, लेकिन आंगनबाड़ी की छुट्टी नहीं की गई मैम।
देखिए, आंगनवाड़ी के अंदर सुप्रीम कोर्ट का एक्ट है कि हम उनके पोषाहार को बंद नहीं कर सकते, चाहे किसी भी ठंड, लेकिन अगर आज हम पोषाहार, देखिए हम पोषाहार बंद करते हैं तो बच्चों के स्वास्थ्य के साथ खिलवाड़ है।
तो मैम ठंड के अंदर भी मैम आप चार डिग्री टेम्परेचर अजमेर का, ढाई डिग्री टेम्परेचर अजमेर का,
पाँच दिन तक अगर हम उनको खाना नहीं देंगे, भोजन नहीं देंगे, तो वो भी हमारे जो एक्ट है उसके अंदर नहीं लिखा हुआ कि हम किसी का खाना रोक सकते हैं।
तो मैम कहीं ना कहीं ठंड की भी चपेट में आ सकते हैं।
तो समय हमने बदल लिया, दस बजे से दो बजे का कर, ग्यारह से दो का कर दिया समय हमने। ठंड को ध्यान में रखते हुए पूरे प्रदेश के आंगनवाड़ियों का समय परिवर्तित किया गया है। दिन में दोपहर में बच्चे आएंगे और दोपहर में ही वापस जाएंगे।
पंचायत चुनाव आने वाले हैं, बीजेपी अभियान शुरू कर रही है प्रदेश में, किस तरह से आप सफल?
देखिए, बीजेपी किसी भी तरह का अभियान शुरू करे, राजस्थान की जनता पूरी तरह से मन बना चुकी है। जिस तरह से विधानसभा में आपको, आपने देखा कि हम पर, कांग्रेस पर यकीन किया, भरोसा जताया और कांग्रेस की सरकार बनने का मौका राजस्थान की जनता ने हमें दिया। लोकल बॉडीज़ के इलेक्शन में एक बार फिर हमें आशीर्वाद देके और काम करने का मौका सरकार के साथ में सेवेंटी परसेंट लोकल बॉडीज़ में कांग्रेस के चेयरमैन बने और पार्षद बने। उन्हीं चीज़ों को आगे बढ़ाते हुए हमें पूर्ण विश्वास है कि राजस्थान की जनता अपने सही विवेक से, ढंग से और हमारे सरकार के एक साल के साल के कार्यकाल के ऊपर भरोसा जता के माननीय मुख्यमंत्री अशोक गहलोत जी और हमारे डिप्टी सीएम सचिन पायलट जी के दोनों के निर्देशन में जनता विश्वास जता चुकी है और पंचायती राज में निश्चित तौर पे कांग्रेस की छोटी सरकारें भी हमारी बनेंगी।
कोटा में सौ से ज़्यादा मौत हो चुकी है अब तक। कई मंत्री जो है वहाँ पहुँचे नहीं, अब पहुँच रहे हैं। बीजेपी लगातार आरोप लगा रहा है, वो क्या कारण रहा उसका?
देखिए, इस तरह की घटनाओं पे हमें अक्रॉस द पार्टी लाइन ऊपर उठ के मानवता के नाते विचार विमर्श रखना चाहिए। अपनी बीजेपी आरोप प्रत्यारोप लगा रही हैं तो ये उनका काम है कि वो विपक्ष में है, लेकिन माननीय मुख्यमंत्री जी ने उसी दिन एक हाई पावर कमेटी वहाँ पर भेजी और सब चीज़ों को तुरंत प्रभाव से वैभव गहलोरिया जी गए भी और जाके उन्होंने देखा भी और पूरी मॉनिटरिंग सरकार के माध्यम से की जा रही थी। और हम नहीं चाहते कि प्रदेश के अंदर इस तरह की घटनाएं हों, बच्चे की डेथ हो, आपके घर के हों चाहे हमारे घर के हों, राजस्थान के सब बच्चे हमारे हैं, हमारी जिम्मेदारी है। सरकार पूरी तरह से संवेदनशील थी इस बात के लिए, लेकिन मुझे दुख है कि ऐसी घटना जहां बच्चों की मौत हो गई, माओं को, परिवारों को तकलीफ है, ऐसे समय में भारतीय जनता पार्टी और उनके नेताओं नेताओं द्वारा जो राजनीतिकरण किया जा रहा है इन बातों का, उसके मैं खेद प्रकट करना चाहूँगी। ऐसे समय में हम सब लोगों को मिल के पार्टी लाइन से ऊपर उठ के प्रदेश के बच्चों के बारे में, सबके बारे में सोचना चाहिए।